दोस्तों आज की बीडियो में हम देखेंगे कैसे आप फेस्बूक पेस्प के जो है एड्मीन है दूसरे को देख सकते हैं यानि मानलो आपकी एक फेस्बूक पेस है उसका एड्मीन जो है आप दूसरे को देख सकते हैं यहां पर देखें मेरा बहुत सारा पेस है इसमें आप करना पर आपको सिंपली जाना है Facebook page की उपर और जो भी आपका admin देना है उसको select कर लेना है या यह वाला को हम select कर लेंगे क्यूंकि यहां से हम admin देगे तो select करने के बाद कुछ इस तरह से आ जाएगा आने के बाद आपको simply क्या करना है setting वाप्ट को क्लिक कर देना है इसको क्लिक कर तरह से कुश这么 सरे आजाएगा इसमें बहुत सरा information जो है दिया हुआ है आपको simply जाना है page रोल यह वाफटन आपको select कर लेना है तो हम इसमें जाके जो page रोल है इसको select कर लेते हैं उसे के साथ इस तरह से कुस्कुल जाएगा और आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर देखिए 8h person to page यह wall option आपको मिल जाएगा सिंपलि आपको इसमें एंटर कर देना है क्लिक करने के के साथ आपको continue बटन पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आजाएगा आपको सिंपली यहां पर देखिए टाइप करना है आपका नेम टाइप करना है जो बंदे का आपको जो एडमिन देना है तो उसका नाम इसमें टाइप कर देजिए कुछ भी कि यह option आ रहा है इसके उपर आपको टिक कर देना है ठीक है इसके उपर टिक कर देना है इस तरह से टिक हो जाएगा और निशेज़ों है एड बटन पर क्लिक कर देना है उसके साथ उसके facebook page के दुरा मिल जाएगा उसको जो एडमिन आपने request भेजा है उसको accept कर लेना है और तो वो आपका जो ही ये पेस एक्सेस कर पाएंगे पूरा कंट्रोल कर पाएंगे इसी तरह आप चाहे तो अपना एडमीन दूसरे को दे सकते हैं अपने हेल्प के लिए तो दोस्तो आज के लिए है इतना ही फिर एक नए वीडियो लेके आपके समनाएंगे तब तक के लिए अपने अपने हैं अपने ही तरह दोस्तो आपके लिए हैंगे पूल कर दोस्तों